अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के कहकशां की किताब से चैप्टर नंबर सिक्स पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है baag o bahar। देखिए, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग नाम लग रहा है, मतलब नाम सुनकर लग रहा है कि हाँ इसमें कुछ नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी। तो अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हैं तो बिल्कुल सही सोचे हैं। वाकई में इसमें कहानी बताया गया है, बहुत ही इंटरेस्टिंग अमेजिंग कहानी है। baag o bahar नाम सुनकर इंटरेस्टिंग लग रहा है, कुछ अलग नाम हटकर है, तो अलग कहानी भी हटकर है, यूनिक कहानी है, ठीक है। लेकिन ध्यान रहे, ये चैप्टर कोई कहानी यानी कि कोई अफसाना नहीं है। ध्यान रखिएगा, ये चैप्टर जो है कोई अफसाना नहीं है, बल्कि एक दास्तान है। This chapter is not any story. ये चैप्टर जो है कोई कहानी नहीं है, ये एक क्या है, दास्तान है। दास्तान मतलब समझते हैं ना, नहीं जानते हैं तो मैं बता दे रही हूँ। देखिए, तवील कहानी, तवील अफसाने को यानी कि बहुत ही लंबी कहानी को हम लोग दास्तान कहते हैं, जिसको हम लोग एक ही बैठक में नहीं पढ़ सकते हैं। अफसाना यानी कि कहानी को तो हम लोग एक ही बैठक में पढ़कर ख़त्म कर देते हैं ना, लेकिन दास्तान जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा तवील होता है। आप लोग सुने भी होंगे, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि वो तो उसका दास्तान ही सुनाने लगा। दास्तान मतलब क्या, बहुत ही लंबी कहानी जिसको हम लोग एक बैठक में नहीं पढ़ सकते हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं, दास्तान। और दास्तान में कोई रियल कहानी नहीं होती है। जब दास्तान को लिखी जाती है ना, तो दास्तान में रियल कहानी, किसी की ज़िंदगी की रियल कहानी, वास्तविक घटना या फिर कोई रियल घटित हुई घटना, मतलब वास्तविक कहानी दास्तान में नहीं लिखी जाती है। दास्तान में झूठी कहानी लिखी जाती है, ठीक है, क्योंकि दास्तान को बहुत लंबा करना होता है ना, तो लंबा करने के लिए उसमें झूठी झूठी बातें लिखा जाएगा और झूठी कहानी बनाई जाती है, जिसमें आप लोगों को ज़्यादातर देखने को मिलेगा भूत प्रेत जिन्नात चुड़ैल वगैरह के बारे में आप दास्तान में उसका कहानी देखने को मिलता है, ठीक है। दास्तान में मतलब भूत प्रेत चुड़ैल जिन्नात वगैरह के बारे में बात की जाती है और उन्हीं लोगों का कहानी होता है, ठीक है। तो ये चैप्टर है, ये भी एक क्या है, दास्तान है, जिसमें आप जिन्नात से मिलेंगे, जिन्नातों के बादशाह वगैरह वगैरह। मतलब मैं इस चैप्टर को पढ़ाऊंगी, लेकिन सबसे पहले उन महान व्यक्ति का नाम तो जान लीजिए और उनके बारे में तो जान लीजिए जिन्होंने इस चैप्टर को लिखा है। तो देखिए, baag o bahar नाम के इस दास्तान के जो लिखने वाले महान व्यक्ति है उनका नाम है Meer Aman Dehlavi, ठीक है। तो इस चैप्टर के लेखक मुसन्निफ़ कौन हो गए, Meer Aman Dehlavi. यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि ये जो baag o bahar है ना, baag o bahar नाम का एक किताब है, दास्तान का किताब। यहाँ पर एक और चीज़ जान लीजिए, ये जो baag o bahar नाम का दास्तान है ना, ये आप लोगों को इस चैप्टर में पूरी दास्तान को नहीं पढ़ना है, एक छोटे से टुकड़े को पढ़ना है। baag o bahar नाम का तो एक पूरा किताब है जिसको Meer Aman Dehlavi ने लिखा है, तो आप लोगों को पूरा का पूरा किताब नहीं पढ़ना है। आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के बुक में वो पूरा का पूरा बुक नहीं दे दिया है पढ़ने के लिए। उस बुक का देखिए, उस बुक को ना चार पार्ट में डिवाइड किया गया है, जिसमें आप, जिसमें से आप लोगों को चौथा पार्ट पढ़ना है ट्वेल्थ क्लास में, ठीक है, चौथा पार्ट।
ठीक, तो baag o bahar नाम का जो किताब है उसमें से आप लोगों को पूरा का पूरा दास्तान नहीं पढ़ना है, उसका एक टुकड़ा पढ़ना है जो कि चौथा टुकड़ा है। ठीक है, तो याद रखिएगा। तो चलिए मीर अमन के बारे में कुछ डिटेल्स जान लीजिए। तो देखिए, Meer Aman Dehlavi, इनके बारे में तो पता लगाना बहुत ज़्यादा मुश्किल था कि आखिर ये कब पैदा हुए और कहाँ पैदा हुए, लेकिन जो पता लगाने वाले हैं खोजकर्ता, वो खोज किए तो उनको सिर्फ इतना ही मालूम चल पाया कि Meer Aman Dehlavi जो है वो दिल्ली में पैदा हुए थे। डेट ऑफ बर्थ भी मालूम नहीं चल पाया Meer Aman Dehlavi का कि वो कब पैदा हुए और किस डेट को पैदा हुए। ठीक है, सिर्फ इतना ही मालूम चला कि Meer Aman Dehlavi दिल्ली में पैदा हुए थे और वो वहीं पर पले बढ़े थे, वहीं पर पढ़ाई भी लिखाई किए थे और वहीं पर पले बढ़े। और Meer Aman Dehlavi का असल नाम यानी कि उनका जो रियल नेम था वो था मीर अमन, और इनका जो तखल्लुस था वो लुत्फ़ था। यानी कि ये अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करते थे वो कौन सा नाम यूज़ करते थे, तो लुत्फ़ यूज़ करते थे। ठीक है, और जो Meer Aman Dehlavi के बाप दादा थे ना, वो मुग़ल शासक, मुग़ल बादशाह से रिलेट थे, संबंधित थे। ठीक है, क्योंकि उस वक्त हमारे भारत देश पर किसका शासन चल रहा था, मुग़ल शासन चल रहा था। ठीक है, तो Meer Aman Dehlavi के जो बाप दादा थे वो मुग़ल शासक से रिलेट से संबंधित थे, और यही वजह है कि Meer Aman Dehlavi के नाम पर ढेर सारी ज़मीन और जायदाद था। ठीक है, बहुत ज़्यादा अमीर थे। लेकिन जब भारत देश को छोड़कर मुग़ल शासन चले गए तो उस वक्त Meer Aman Dehlavi के हाथ से सारा ज़मीन और जायदाद लुट गया। ठीक है, मतलब सब उनको देना पड़ा, छोड़ना पड़ा। उसके बाद से यहाँ तक कि Meer Aman Dehlavi का जो मकान था, घर था, उसको भी लोगों ने मतलब लूटने से नहीं छोड़ा, वो भी लुट गया। Meer Aman Dehlavi का मकान भी लुट गया। अब जो Meer Aman Dehlavi हैं वो अजीमाबाद चले गए और कई सालों तक वो अजीमाबाद ही रहे। और फिर वो नौकरी की तलाश में कलकत्ता आए Meer Aman Dehlavi, और कलकत्ता आने के बाद वहाँ पर उन्होंने दो साल जॉब किया और फिर वो चार मई अट्ठारह सौ एक को चालीस रुपये महीने तनख्वाह पर फोर्ट विलियम कॉलेज के हिंदुस्तानी शोबे में मुलाजमत करने लगे। ठीक है, चार मई अट्ठारह सौ एक को चालीस रुपये महीने तनख्वाह पर वो फोर्ट विलियम कॉलेज के हिंदुस्तानी शोबे यानी कि हिंदुस्तान के डिपार्टमेंट में वो जॉब करने लगे। कौन? Meer Aman Dehlavi. और फिर आगे क्या हुआ देखिए, जिस्मानी माजूरी के सबब अठारह सौ छह में कॉलेज की खिदमत से सबकदोश किया गया। जो ये Meer Aman Dehlavi है ना, वो फोर्ट विलियम कॉलेज में तो काम करने लगे, जॉब करने लगे थे, लेकिन जब जॉब करते करते गए तो जिस्मानी माजूरी यानी कि जिस्मी बीमारी की वजह से Meer Aman Dehlavi के शरीर में बहुत सारी ढेर सारी बीमारी हो गई थी, जिसके वजह से उनको अठारह सौ छः में फोर्ट विलियम कॉलेज से सबकदोश कर दिया गया, यानी कि रिटायर कर दिया गया। और Meer Aman Dehlavi जो है वो फोर्ट विलियम कॉलेज से सबकदोश यानी कि रिटायर हो गए। ठीक, अब आगे बढ़िए, Meer Aman Dehlavi के बारे में ये भी पता लगाना मुश्किल था कि वो पढ़ाई लिखाई कहाँ तक की है, लेकिन ये साबित है कि Meer Aman Dehlavi जो है वो फ़ारसी बहुत अच्छी जानते थे, जिसकी बदौलत वो फ़ारसी की एक मशहूर किताब है जिसका नाम है इखलाक़ मोहसनी का तर्जुमा गंज खूबी के नाम से किया था। देखिए Meer Aman Dehlavi जो है ना वो फ़ारसी बहुत अच्छी जानते थे और एक फ़ारसी की किताब थी जिसका नाम है इखलाक़ मोहसनी, इसको ट्रांसलेट करने का काम, उर्दू में तर्जुमा करने का काम Meer Aman Dehlavi ने किया और उसका नाम रख दिया गया गंज खूबी। इखलाक़ मोहसनी का नाम का ये जो किताब था वो फ़ारसी का किताब था और इसको उर्दू में ट्रांसलेट, उर्दू में तर्जमा करने का काम किसने किया? Meer Aman Dehlavi ने किया। और जब उसको ट्रांसलेट किए ना तो उसका नाम रख दिया गया, उस किताब का नाम रख दिया गया गंज खूबी। ट्रांसलेट किए हुए किताब का नाम क्या रख दिया गया? गंज खूबी। ठीक है, तो ये याद रखिएगा। आगे बढ़िए, मीर अमन को शोहरत जिस किताब से मिली वह किताब क्या का, क्या नाम है? baagobahar। देखिए मीर अमन जिस किताब से बहुत ज़्यादा फेमस हुए, बहुत ज़्यादा मशहूर हो गए, सबसे ज़्यादा जिस किताब से उन्हें शोहरत मिली उस किताब का नाम है baagobahar। देखिए गलती से बागो बिहार निकल जा रहा है तो मतलब आप लोग समझ जाइएगा कि हाँ baagobahar ही मैं बोल रही हूँ। ठीक है, तो baagobahar जो ये किताब है इसी से Meer Aman Dehlavi को बहुत ज़्यादा शोहरत मिली, बहुत ज़्यादा ये मशहूर हो गए। आगे देखिए, यह किताब 1801 में मुकम्मल हो चुकी थी। ये जो baagobahar नाम का किताब है वो 1801 में लिख कर तैयार कर दिया गया था। अब यहाँ पर एक चीज़ आप लोगों को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एक किताब था चहार दरवेश जिसको अमीर खुसरू ने लिखा था। किसने लिखा था? अमीर खुसरू ने। किताब का क्या नाम था? चहार दरवेश। और ये जो किताब था ये दूसरी भाषा में लिखा गया था, दूसरे लैंग्वेज, दूसरे ज़ुबान में लिखा गया था। तो जॉन गिलक्रिस्ट की ख्वाहिश थी, किसकी? जॉन गिलक्रिस्ट की ख्वाहिश थी कि इस चहार दरवेश नाम का जो किताब है जो कि दूसरी भाषा में लिखा गया है उसको उर्दू में ट्रांसलेट किया जाए। तो Meer Aman Dehlavi जो है वो जॉन गिलक्रिस्ट की ख्वाहिश पर वो चहार दरवेश नाम की किताब को उर्दू में ट्रांसलेट किए और उसी का नाम रख दिया गया baagobahar। ठीक है, यह किताब 1801 में मुकम्मल हो चुकी थी, यानी कि 1801 में वो लिखकर उर्दू, ये चहार दरवेश नाम का जो किताब था उसको उर्दू में ट्रांसलेट कर कर तैयार कर चुके थे। अब यहाँ पर बात ध्यान देने वाली ये है कि ये जो चहार दरवेश नाम का किताब था जो कि दूसरे ज़ुबान में, दूसरे भाषा में लिखा, लिखा गया था, उसको उर्दू में ट्रांसलेट कर दिया गया। किसने किया? Meer Aman Dehlavi ने 1801 में पूरी तरीके से ट्रांसलेट कर कर तैयार कर चुके थे उस किताब को। तो उस किताब का उस वक्त 1801 में नाम चहार दरवेश ही रखा गया था, लेकिन 1802 में जो है ना उस किताब का नाम बदलकर baagobahar रख दिया गया। और पहली मर्तबा यानी कि पहली बार 1804 में कलकत्ता के हिंदुस्तानी छापाखाना में तबाह हुई। तो ये जो baagobahar नाम का किताब था वो पहली बार 1804 में कलकत्ता के हिंदुस्तानी छापाखाने से प्रकाशित किया गया। ठीक है, और यहाँ पर ध्यान दीजिए 1802 में ही कॉलेज फोर्ट विलियम कॉलेज से के तरफ से baag o bahar किताब पर इनको 500 रुपये का इनाम भी मिला था। Meer Aman Dehlavi जो इस चहार दरवेश नाम के दूसरी ज़ुबान में लिखी हुई किताब को ट्रांसलेट किए थे, तो उस वक्त जो है 1802 में ही Meer Aman Dehlavi को baag o bahar नाम के इस किताब को ट्रांसलेट करने की वजह से इनको 500 रुपये का इनाम मिल गया था। किसके तरफ से? फोर्ट विलियम कॉलेज के तरफ से। अब चलिए ज़रा हम लोग baag o bahar नाम के इस दास्तान को समझ लेते हैं। लेकिन याद रखिएगा, ये जो baag o bahar नाम का दास्तान हम लोग अभी जो पढ़ने जा रहे हैं, जो कहानी पढ़ने जा रहे हैं, ये baag o bahar नाम का दास्तान baag o bahar नाम की किताब का चौथा दरवेश है। ठीक है, Meer Aman Dehlavi जो है ये जो baag o bahar नाम का किताब लिखे थे, baag o bahar नाम का किताब चार दरवेश में लिखे थे। ठीक है, यानी कि चार खंड बोल सकते हैं आप लोग, चार दरवेश में लिखे थे। तो हम लोग चौथा दरवेश पढ़ने जा रहे हैं। ठीक है, जो भी कहानी है हम लोग समझेंगे। तो पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीन शॉट। अब चलिए मैं आप लोगों को इस दास्तान को एकदम शुरू से बताती हूँ। देखिए, एक बादशाह था। कहाँ का बादशाह था? तो चीन माचीन मुल्क, चीन माचीन नाम का कोई देश है, वहाँ का वो बादशाह था। अभी के ज़माने में देश को चलाने के लिए प्रधानमंत्री होते हैं ना, लेकिन पहले के ज़माने में देश को चलाने के लिए बादशाह यानी कि राजा हुआ करते थे। ठीक है, तो ये जो राजा था वो चीन माचीन का मतलब बादशाह था, राजा था। और पहले के ज़माने में होता ये था कि बादशाह जो है अगर वो बूढ़ा हो गया, मरने वाला है, जब वो मर जाता था तो उसका बेटा बादशाह बनता था, राजा बनता था। फिर वो मर जाता तो उसका बेटा, फिर उसका बेटा, मतलब ये ख़ानदानी चलता था। ठीक है, तो ये चीन माचीन का जो बादशाह था उसका एक बेटा था, यानी कि चीन माचीन का शहज़ादा, लेकिन वो बहुत ज़्यादा छोटा था। तो एक दिन हुआ ये कि बादशाह की बहुत तेज़ तबीयत ख़राब हो गई। अब उनका आखिरी वक्त चल रहा था। अब वो देखे कि मेरा बेटा जो है अभी बहुत ज़्यादा छोटा है, अब इस सल्तनत पर वो राज करने के लायक नहीं है, अभी वो बड़ा नहीं हुआ है, उतना उसके पास बुद्धि नहीं है, ठीक है, वो इस पर राज नहीं कर सकता, ये गद्दी के संभालने के लायक नहीं है। तो क्या किए बादशाह, अपने छोटे भाई को बुलाए, यानी कि शहज़ादे के चाचा को बुलाए। बादशाह का बेटा जो है वो उनके भाई का चाचा लगेगा, मतलब भतीजा ही ना लगेगा और वो चाचा लगेंगे। ठीक है, तो बादशाह क्या किया, अपने छोटे भाई को बुलाए, यानी कि शहज़ादे के चाचा को बुलाए और बोले कि देखो, मैं तुम्हें इस चीन माचीन मुल्क का बादशाह बनाता हूँ और जब मेरा बेटा बड़ा हो जाएगा ना तो तुम उसको गद्दी सौंप देना, तुम उसको बादशाह बना देना। फ़िलहाल मेरा जो बेटा है अभी गद्दी संभालने के लायक नहीं है, इसीलिए मैं तुमको बादशाह बना रहा हूँ। लेकिन जब मेरा बेटा जो है गद्दी संभालने के लायक हो जाएगा, जब वो बड़ा हो जाएगा, तब तुम मेरे बेटे को गद्दी सौंप देना। तो शहज़ादा का जो चाचा है यानी कि बादशाह का छोटा भाई, वो मान लिया बात और वादा कर लिया। ठीक है, अब जो बादशाह है वो तो गद्दी सौंप कर यानी कि अपने छोटे भाई को राजा बनाकर, बादशाह बनाकर वो तो मर गए। असली कहानी यहीं से शुरू शुरू हुई। बादशाह अगर नहीं मरते तो ये सारी इतना लंबा चौड़ा कहानी भी नहीं होता। ठीक है, तो हुआ ये कि बादशाह का जो छोटा भाई यानी कि शहज़ादा का चाचा, वो सल्तनत पर राज करने लगा। चीन माचीन मुल्क यानी कि देश पर वो राज करने लगा, बादशाह बन गया वहाँ का। और धीरे धीरे देखते ही देखते शहज़ादा जो है वो बड़ा हो गया और वो सल्तनत पर राज करने के लायक हो गया, गद्दी संभालने के लायक हो गया, ठीक है, चीन माचीन मुल्क पर राज करने के लायक हो गया। अब बात आई गद्दी सौंपने की। चचा को तो अपने भतीजे को गद्दी सौंपनी पड़ेगी, क्योंकि वादा क्या किए थे बादशाह से कि मैं आपके बेटे को गद्दी सौंप दूंगा जब वो सल्तनत के लायक हो जाएगा, गद्दी संभालने के लायक हो जाएगा तो। लेकिन यहाँ पर चचा के दिल में लालच आ गई। वो बिल्कुल भी नहीं चाहते थे कि उनका जो भतीजा है वो चीन माचिन मुल्क का बादशाह यानी कि राजा बने, उसको गद्दी सौंपी जाए। वो चाहते थे कि मैं ही इस मुल्क का बादशाह रहूँ, राजा रहूँ और मैं ही राज करूँ, ठीक है। अब इसी लालच में आकर चचा जो है अपने प्रिय नौकर को बुलाते हैं, ठीक है, जिसका नाम रहता है मुबारक। मुबारक आया तो पता है चचा क्या बोले कि जाओ मेरे भतीजे यानी कि इस मुल्क के शहज़ादे को कत्ल कर डालो, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरे अलावा कोई भी इस सल्तनत पर, इस मुल्क पर राज करे। मैं किसी और को बादशाह बनते हुए नहीं देख सकता, मैं अपने भतीजे को भी बादशाह बनते हुए नहीं देख सकता, ठीक है। तो ये बात सुनकर मुबारक बोला कि देखिए बादशाह, अब जो वो चाचा है वो उस मुल्क का बादशाह ही थे, थे ना, तो बोला नौकर जिसका नाम है मुबारक, मुबारक बोला कि देखिए बादशाह, आप जोश में आकर इतना बड़ा फ़ैसला मत लीजिए। अगर आप अपने भतीजे को कत्ल करवा देंगे ना तो लोग आपको बदनाम करेंगे, बोलेंगे कि एक चचा जो है वो गद्दी की लालच में, राज करने के लालच में जो है ना अपने भतीजे को ही कत्ल करवा डाला, इस तरह आपकी बदनामी होगी। एक काम कीजिए, मेरी सलाह मानिए। कौन बोल रहा है? मुबारक उस चचा से बोल रहा है, बोल रहा है कि एक एक काम कीजिए, मेरी सलाह मानिए, मुझ मेरे साथ ना जो शहज़ादा है, शहज़ादे को कहीं दूर जंगल में भेज दीजिए और मैं ले जाकर शहज़ादे को कहीं दूर जंगल में छोड़ाऊँगा, और इस तरह आप जो है एक बहाना भी बना देंगे कि शहज़ादा जो है वो गया था घूमने के लिए या फिर शिकार करने के लिए गया था, तो वहीं पर गुम हो गया और कोई सुराग नहीं मिल रहा है। इस तरह आपकी बदनामी भी नहीं होगी, ठीक है। और इस तरह आप चीन माचिन मुल्क पर राज भी करते रहेंगे, यहाँ का बादशाह भी बने रहेंगे। तो ये जो है चचा को बहुत ही अच्छा मतलब ये आइडिया लगा, अपने नौकर का ये आइडिया बहुत ही अच्छा लगा। तो बोले कि ठीक है, तुम कल रवाना हो जाना, यानी कि कल निकल जाना शहज़ादे को लेकर। तो अगले दिन जो है जो मुबारक है यानी कि चचा का नौकर, वो शहज़ादे को लिए लिया और साथ में लेकर चल दिया कहीं दूर जंगल की तरफ। बहुत दूर जंगल की तरफ जाने के बाद जो है वो जो मुबारक नाम का नौकर है वो शहज़ादे से बोला कि देखो तुम्हारा जो चचा है वो तुमको कत्ल कर देना चाहता है गद्दी की लालच में, वो नहीं चाहता कि तुम्हारा तुमको बादशाह बनाया जाए और तुमको गद्दी सौंपी जाए, और इसीलिए वो तुम्हें कत्ल करवा देना चाहता था मेरे हाथों। लेकिन वो तो शुक्र मानो कि मैं तुम्हें मतलब उनको आइडिया दिया और मैं तुमको कहीं दूर जंगल में लेकर आया।
ठीक है, चलो अब मैं तुम्हारी मदद करूँगा। कौन बोल रहा है? देखिए ये जो मुबारक है, भले ही जो नौकर है किसका, वो चचा का, लेकिन फिर भी हेल्प किसकी कर रहा है, शहजादे की हेल्प कर रहा है। तो मुबारक बोला शहजादे से कि देखो मैं तुम्हारी मदद करूंगा, चलो मैं तुम्हें जिन्नातों के बादशाह से मिलाता हूँ। जिन्नातों का जो बादशाह है ना, वो तुम्हें, तुमको मतलब चचा जान से छुटकारा पाने में मदद करेगा और तुम्हें चीन माचिन मुल्क का बादशाह बनाने में मदद करेगा, क्योंकि जो जिन्नातों का बादशाह है ना, वो तुम्हारे पिता यानी कि पुराने वाले बादशाह का दोस्त था। ठीक है, तो इस तरह वो तुम, तुमको चचा जान से छुटकारा पाने में और तुम्हारी गद्दी वापस दिलाने में, चीन माचीन का बादशाह बनाने में वो तुम्हारी ज़रूर मदद करेगा। चलो मैं तुम्हें वहाँ लेकर चलता हूँ। तो शहज़ादा मान गया और बोला कि ठीक है चलिए, अगर जिन्नातों के बादशाह हमारी मदद करेंगे गद्दी वापस दिलाने में तो चलिए वहीं पर चलते हैं। तो मुबारक जो है वो शहज़ादे को लेकर जिन्नातों के बादशाह के पास जाने लगा। ठीक है, कहीं दूर रास्ते में जाने के बाद जो है मुबारक बोला कि देखो हम अपने मंजिल के बहुत करीब हैं, अब हम लोग जिन्नातों के बादशाह के पास पहुंचने वाले हैं। तो शहज़ादा देखा, कहीं दूर दूर तक देखा तो उसको कोई महल वहल कुछ भी नहीं दिखा, खाली मैदान दिखाई दे रहा था। तो बोला मुबारक से कि आप कैसे देख पा रहे हैं, मुझे तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, हम अपनी मंजिल के कहाँ करीब है, दूर दूर तक तो कुछ भी नहीं दिखा रहा है, दिखाई दे रहा है, हम मतलब जिन्नातों के बादशाह से कैसे मिलेंगे, कुछ भी तो कोई महल वहल दिखाई देना चाहिए ना। तो मुबारक जो है वो धीरे से एक सुलेमानी सुरमा निकाला और शहज़ादे के आँख में लगा दिया। ठीक है, जब जैसे ही शहज़ादा वो सुलेमानी सुरमा लगाया, क्या नाम है, सुलेमानी सुरमा, ठीक है, सुलेमानी सुरमा लगाया ना, तो उसे जो है ना वो जिन्नातों के बादशाह का महल दिखाई देने लगा, आसपास जिन्नात दिखाई देने लगे, ठीक है, सारी चीज़ दिखाई देने लगी। तो शहज़ादा बोला कि हाँ अब दिखाई दे रहा है मुझको, जिन्नातों के बादशाह का महल दिखाई दे रहा है, जिन्नात भी दिखाई दे रहा है। ठीक है, अब जो है मुबारक और बादशाह दोनों महल के अंदर प्रवेश किए, अंदर चले गए। देखे कि जो जिन्नातों के बादशाह हैं वो एकदम अपना गद्दी पे बैठे हुए हैं और उसके बाद से साइड साइड में मंत्री भी बैठे हुए हैं और बीच में लंबा सा चटाई बिछा हुआ है। ठीक, तो मुबारक जो है शहज़ादे को लेकर जिन्नातों के बादशाह के पास गया और बोला कि देखिए ये जो शहज़ादा है वो चीन माचीन का शहज़ादा है और मैं जानता हूँ कि इस शहज़ादे के जो अब्बू थे वो आपके दोस्त थे, यानी कि शहज़ादे के जो पिता थे वो आपके दोस्त थे, और इसीलिए मैं आपके पास आया कि आप इस इस शहज़ादे की कुछ मदद कर सकें। देखिए जब ये शहज़ादा छोटा था और इसके जो पिता थे जब चीन माचीन के बादशाह थे, ठीक है, तो उनकी तबीयत ख़राब हो गई थी और वो अपने छोटे भाई को बुलाकर बो, क्या किए, बोले कि मैं तुमको बादशाह बना देता हूँ और जब मेरा बेटा बड़ा हो जाएगा, गद्दी संभालने के लायक हो जाएगा, तो तुम उसको गद्दी वापस कर देना। अब जो है ये शहज़ादा गद्दी संभालने के लायक हो गया है, मुल्क पर राज, चीन माचीन पर राज करने के लायक हो गया है, लेकिन इसका चचा जो है वो नहीं चाहता कि इसको गद्दी सौंपी जाए और ये चीन माचिन मुल्क का बादशाह यानी कि राजा बने, और इसीलिए इसका चचा जो है इसको कत्ल करवा देना चाहता है, मार डाल देना चाहता है। ठीक है, अब ये बात सुनकर जो है जिन्नातों के बादशाह बोले कि मैं तुम्हारी मदद ज़रूर करूँगा। किससे बोले?
जो शहज़ादा है उससे बोले कि मैं तुम्हारी मदद ज़रूर करूँगा, लेकिन उससे पहले तुम्हें मेरी एक काम करनी होगी। जब तुम उस मेरे काम को कर दोगे ना, तब मैं तुम्हारी मदद पक्का है कि करूँगा और तुम्हारा जो आ, मतलब गद्दी है वापस लौटा दूँगा और तुम्हें चीन माचीन मुल्क का बादशाह बनवा दूँगा। बस तुम मेरा ये काम कर दो। तो मुबारक बोला कि ठीक है, शहज़ादा एकदम काम करने के लिए तैयार है, बोलिए क्या काम है। तो जिन्नातों का बादशाह है वो एक कागज़ निकाल कर दिया, पर्चा टाइप का था, वो कागज़ निकाल कर दिया, उस पर एक लड़की की फ़ोटो बनी हुई थी। ठीक है, वो बोला जिन्नातों का बादशाह कि ये लो, कागज़ देते हुए शहजादे को बोला कि इस लड़की को तुम्हें कहीं से भी ढूंढ कर लाना है, जब तुम इस लड़की को ढूंढ कर ला दोगे तब मैं तुम्हारी मदद करूँगा, ठीक है, और तुम्हें तुम्हारी गद्दी वापस दिलवा दूँगा। जब शहज़ादा उस लड़की को देखा, पर्चे पर जो मतलब उस कागज़ पर लड़की की फ़ोटो बनी हुई थी उसको देखा तो एकदम एकदम चौंक गया, क्योंकि इतनी खूबसूरत थी वो कि उसके जैसा खूबसूरत इस दुनिया में कोई भी लड़की ही नहीं थी। तो वो मतलब उस लड़की की फ़ोटो देखकर शहज़ादा बेहोश होने मतलब बेहोश होने होने हो गया, ठीक है। लेकिन फिर वो अपने आप पर काबू पाया और बोला कि ठीक है, मैं इस लड़की को ढूंढ कर ला दूंगा। लेकिन यहाँ पर जो जिन्नातों का बादशाह है उसका नाम क्या रहता है बादशाह का? मलिक सादिक। मैं आप लोग को बताना भूल गई, जो जिन्नातों का बादशाह है उसका क्या नाम रहता है? मलिक सादिक। तो मलिक सादिक जो है वो शहजादे को ये धमकी दी कि अगर तुम्हें ये लड़की मिल गई और तुम इस लड़की को लेकर उधर ही रह गए, मेरे पास नहीं लेकर आए, तो मुझसे बड़ा दुश्मन तुम्हारा और कोई नहीं हो सकता है, सबसे बड़ा मैं ही दुश्मन रहूँगा तुम्हारा। वो जो है ना मुबारक और शहज़ादा दोनों वो कागज़ को ले लिए और उसके बाद से वो लड़की को ढूंढने के लिए निकल गए। लगभग सात सालों तक जो है शहज़ादा और मुबारक दोनों जन जो है उस लड़की को ढूंढ ढूंढते रहे ढूंढते रहे, मतलब सात साल बीत गया, ठीक है। सात साल के बाद जब मुबारक और शहज़ादा एक नए मुल्क में गए, वहाँ का मतलब बहुत ही खूबसूरत नज़ारा था, वो मुल्क ही सुनहरा था। तो जब उस मुल्क में गए तो देखे शहज़ादा जो है वो देखा कि एक जो भिखारी है वो भिखारी जो था वो हिंदुस्तानी भिखारी था। देखिए यहाँ पर इस चैप्टर में आप लोग को दो देश की बात हो रही है, एक तो चीन माचीन की और एक हिंदुस्तान की। तो वहाँ पर जब शहज़ादा गया उस नए मुल्क में तो देखा कि वहाँ पर एक हिंदुस्तानी फ़कीर है, हिंदुस्तानी भिखारी है जो कि भीख मांग रहा है, लेकिन कोई भी उसको भीख नहीं दे रहा है। तो शहज़ादा जो है वो जाकर एक अशरफ़ी निकाल कर उस फ़कीर को, उस भिखारी को दे देता है। और वो जो भिखारी है वो एक अशरफ़ी को लेकर शहज़ादे को दुआएं देता है कि खुदा तेरा भला करे, लगता है तू इस मुल्क का नहीं है, इस मुल्क में तू नया नया आया है, तुम्हारी जो भी इच्छा है ना खुदा तुम्हारी इच्छा को पूरा करे। और ये कहकर जो है वो भिखारी जाने लगता है। लेकिन जो शहज़ादा है वो सोचने लगता है कि मैं सात साल से जिसको ढूंढ रहा हूँ, सात सालों से जिस लड़की को, वो तो मिल ही नहीं रही है, मेरी इच्छा तो पूरी ही नहीं हो रही है, ठीक है। तो अब देखे मुबारक और शहज़ादे देखे कि भिखारी किधर जा रहा है। जब मतलब भिखारी तो जाने लगा, लेकिन मुबारक और शहज़ादा दोनों उस भिखारी का पीछा किए। भिखारी जो है बहुत दूर गया और मतलब बहुत दूर जाकर वो एक महल के पास गया जो कि बहुत बड़ा महल था, लेकिन बहुत पुराना हो गया था वो महल, ठीक है। तो देखे मुबारक और शहज़ादा कि ये भिखारी जो है इस महल के पास क्यों आया है। तो वहाँ पर मतलब छुप कर वो देख रहे थे कि आखिर भिखारी कर क्या रहा है, ठीक है। लेकिन शहज़ादा वो महल को देख रहा था कि वाकई में ये जब महल नया होगा ना तो कितना खूबसूरत ये महल होगा, ठीक। अब देखिए वो जो भिखारी है वो महल के पास गया और महल के अंदर एक औरत थी, उससे बोला कि देखो कोई नेक इंसान ने मुझको भीख दी है, मैं तुम्हारे लिए कपड़े भी लेकर आया हूँ और खाने पीने का सामान भी लेकर आया हूँ, लो कपड़ा बदल लो और उसके बाद से ये खाने पीने का जो भी सामान लेकर आया हूँ इसको बना कर दो, ठीक है। तो जब उस महल में से औरत निकल कर आई ना तो शहज़ादे और मुबारक देखकर हैरान ही रह गए, क्योंकि वो वही लड़की थी जिसको वो सात सालों से ढूंढ रहे थे। जब शहज़ादा वो कागज़ निकाल कर उस लड़की की फ़ोटो, वो जो महल में से लड़की निकली थी उस दोनों से मिलाए तो एकदम मैच कर जा रहा था लड़की, ठीक है, एकदम वो वही लड़की थी। अब जो है ना शहज़ादा उस लड़की को देखकर बेहोश हो गया, क्योंकि इतना ज़्यादा खूबसूरत थी ही। जब बेहोश हो गया वहीं पर तो मुबारक जो है जल्दी जल्दी उसको मतलब पैर मतलब मलने लगा कि किसी तरह ये होश में आए। ये देखकर जो है लड़की भी वहाँ पर आ गई और वो जो भिखारी है वो भी आ गया। सभी लोग जो है उस शहज़ादे को होश में लाने की कोशिश करने लगे। जो है भिखारी वो महल के अंदर लेकर गया, ठीक है, और लड़की जाकर एक कोने में खड़ी हो गई। धीरे धीरे जो है शहज़ादे को होश आया, ठीक है, और जो तब वो भिखारी शहज़ादे से पूछा कि आखिर तुम करने क्या आए हो यहाँ पर, किसको ढूंढ रहे हो? तो शहज़ादा जो है वो कागज़ निकाल कर दिया जिसमें उस लड़की का फ़ोटो था। और देखिए यहाँ पर वो सच्चाई नहीं बताई, शहज़ादा जो है वो सच्चाई नहीं बताया कि उसको जिन्नातों के बादशाह ने भेजा है, नहीं, वो बोला कि ये जो कागज़ है इस फ़ोटो को जो है मैं किसी सौदागर से खरीदा खरीदा हूँ लाखों रुपए में, ठीक है, और तभी मैं सात सालों से इस लड़की को ढूंढ रहा हूँ, लेकिन मिल ही नहीं रही, लेकिन आज तो मुझे ये लड़की मिल ही गई, इसी महल में थी। वो जो भिखारी है ना वो कहने लगा कि देखो ये जो लड़की है वो मेरी बेटी है और हम लोगों का जो ख़ानदान था ना गांव में सबसे बड़ा ख़ानदान था और सबसे रईस ख़ानदान था, हम लोग बहुत ज़्यादा अमीर थे और वही अमीर घराने में मेरी इस बेटी की पैदाइश हुई। ये मेरी लड़की पैदा हुई जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी और इसकी खूबसूरती के चर्चे ना चारों तरफ फैल गए थे, ठीक है। और यही वजह है कि एक शहज़ादा था जो कि वही मतलब चर्चा को सुना था, इसकी खूबसूरती के बारे में सुना था, तो वो शहज़ादा ठान लिया था कि नहीं वो मेरी बेटी से ही शादी करेगा, ठीक है, मेरी बेटी से ही निकाह करेगा। और वो जो शहज़ादा है वो अपने पिता से भी बोल दिया था कि नहीं मुझको किसी भी हाल में उसी लड़की से शादी करनी है। अब जो शहज़ादे के जो पिता है वो मेरे पास आए थे और बोल रहे थे कि, कि मतलब आप अपने लड़की की शादी मेरे लड़के से करा दीजिए, तो मैं भी मान गया, ठीक है। और शादी की तैयारियां धूमधाम से होने लगी और यहीं पर जो है आप लोगों का ये baag o bahar नाम का दास्तान ख़त्म होता है। मतलब ये आप लोग छोटा सा टुकड़ा पड़े, इसके आगे की भी कहानी है, लेकिन इस, मतलब इसके आगे की कहानी आप लोगों के बुक में नहीं दिया गया है। baag o bahar नाम का तो पूरा दास्तान है, बहुत ज़्यादा लंबा दास्तान है, तो आप लोग एक छोटा सा टुकड़ा पढ़ें, यहीं पर आप लोग का कहानी ख़त्म होता है। अब ऐसा नहीं है कि इसके आगे की कहानी नहीं है, इसके आगे की भी कहानी है, लेकिन आप लोग के बुक में नहीं दिया गया है। जितना आप लोग को जानना था उतना मैं आप लोग को बता दी, ठीक है। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से सबसे ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, ठीक। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है और सब्सक्राइब कर लेने के बाद आप लोग को एक घंटी दिखाई देगी, बेल आइकन, उसको दबा लेना है। जब उसको दबाएंगे ना तो ऑल का ऑप्शन आएगा, ऑल पर क्लिक, क्लिक कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।